जन्म KUNDALI ADHYAYAN। दर्शकों, ये जन्म कुंडली एक तिरसठ वर्षीय व्यक्ति की है। ये जन्म कुंडली दरभंगा बिहार से आई है। बिजनेस करते हैं, व्यापार करते हैं अन्न का, चावल गेहूं ये किसानों से लेकर के उसको फिर बेचते हैं, यही इनका व्यापार है। अच्छी अवस्था में ये व्यापार करते आए हैं, लेकिन बीते विगत तीन चार वर्षों से इनके व्यापार में बहुत इनको उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ा है। कर्ज की भी कुछ स्थिति बन गई है। साथ ही साथ चूंकि तिरसठ वर्ष की उम्र है तो उम्र की अधिकता के चलते भी व्यापार में दिनों दिन गिरावट आ रही है। उससे ये काफी घबराए हुए हैं, क्योंकि घर में करने वाले यही हैं, इन्हीं के ऊपर पूरे परिवार का बोझ है। तो ये जानना चाहते हैं कि क्यों ऐसा हो रहा है, क्या मेरा व्यापार पुनः ठीक हो जाएगा, मैं अपनी स्थिति को ठीक कर पाऊंगा, क्या करूं, कौन से रत्न धारण करूं, कौन सा उपाय करूं जिससे मेरा व्यापार ठीक चलने लगे। तो आइए इनके इस प्रश्नों का जो हल है इनकी जन्म कुंडली में हम लोग ढूंढ लेते हैं। दर्शकों, ये जन्म कुंडली देखिए मिथुन लग्न की है, तीन नंबर से प्रारंभ हो रही है, अर्थात मिथुन लग्न, लग्नेश बनते हैं बुध, जाकर के कुंडली के कहां पर बैठे हैं तो दसम स्थान में, और वो भी कैसे, तो नीच का होकर के नौ अंश पर नीच का होकर के बैठे हैं। वहीं इस कुंडली में मिथुन लग्न है तो एक केंद्र का मालिक नीच का और दो केंद्रों के मालिक गुरु, वो जाकर के बैठ गए बारहवें भाव में, अतः इसी को कहते हैं केंद्राधिपति दोष। खैर, इससे पूर्व हम आ जाते हैं लग्नेश और इस लग्न में कारक ग्रहों के बारे में, पहले उनको जान लेते हैं, तब हम बात करेंगे इनके जीवन काल में जो ये परिस्थिति चल रही है उसका क्या निदान ढूंढा जाए। इस लग्न में खुद कारक बुध होते हैं, शनि होते हैं, शुक्र सबसे ज्यादा कारक होता है। मिथुन लग्न में याद रखिएगा सबसे ज्यादा कारक ग्रह शुक्र होता है। तो इनकी कुंडली में इन तीनों ग्रहों की अवस्थाओं को अवश्य देखना होगा, तभी हम समझ पाएंगे इनकी कुंडली का को सही तरीके से। तो सबसे पहले तो बुध की हमने बात की, जो लग्न के मालिक हैं, बैठे दसम स्थान में हैं, जो सबसे अच्छा है। बुध का दशमस्थ होना बहुत बढ़िया, लेकिन चूंकि नीच के हैं। अब हम आ जाते हैं कुंडली में दूसरा जो सबसे प्रबल कारक ग्रह है वो है शुक्र। वो इस कुंडली में एकादश स्थान में बैठे हैं, सर्वश्रेष्ठ। हालांकि सूर्य के साथ अगर देखा जाए तो बैठे होने के चलते सूर्य के साथ जो भी ग्रह जाए सूर्य उसको अस्त कर देते हैं। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है, क्योंकि सूर्य इनकी कुंडली में मात्र एक अंश 27 कला के साथ बाल अवस्था में है और शुक्र 19 अंश पर, यानी 15 अंश से दूरी ज्यादा होने के चलते शुक्र अस्तगत नहीं है। वहीं सूर्य इस कुंडली में उच्च का होकर के 1 से लेकर के 10 अंश तक सूर्य मेष राशि में उच्च का होता है। मिथुन लग्न में वो देखा जाए तो पराक्रम स्थान का मालिक होता है, यानी कि लग्नेश दशमस्थ, पराक्रमेश एकादशस्थ, और इस लग्न का सबसे कारक ग्रह शुक्र वो भी एकादशस्थ होकर के बैठा हुआ है। अब बात करते हैं शनि की, जो इस कुंडली में तीसरे नंबर पर कारक को प्राप्त हुए हैं, उनकी स्थिति देखिए तो इस कुंडली में पंचम स्थान में वक्री होकर के 13 अंश के साथ बलवान होकर के बैठे हैं, उच्च का होकर के बैठे हैं। यह भी अत्यंत श्रेष्ठ स्थिति। अब आपको यहां समझना है कि जातक ने अपने जीवन काल में, जातक ने अपने जीवन काल में जिस स्थिति को पाई, मेरे हिसाब से देखा जाए तो उससे ज्यादा पा सकता था, उससे ज्यादा पा सकता था। हालांकि इन्होंने पाया है, अच्छे पैसे इन्होंने कमाए हैं, संपन्न हैं, देखा जाए तो संपन्न जिंदगी बिता रहे हैं, लेकिन जितनी संपन्नता मैंने इनकी देखी उससे कहीं ज्यादा संपन्नता इनकी कुंडली में है। वो ले क्यों नहीं पाए, यही समझना है कि वो ले क्यों नहीं पाए। वो इसलिए क्योंकि लग्नेश केंद्रगत अवश्य है, लेकिन नीच का है। केंद्राधिपति दोष तो है ही, लग्न पर मंगल और राहु की युति ने जो अंगारक नामक दुर्योग बनाया, यहां पर नजर डालिए कुंडली के सप्तम स्थान में, जहां पर आप मंगल और राहु को देख रहे हैं। ये मंगल और राहु ये कहां पर बैठे हैं, तो कुंडली के व्यापार के भाव में। गौर से समझिएगा तब बड़ी सरलता से कुंडली आपको समझ में आ जाएगी। कुंडली का जो सप्तम स्थान है ये व्यापार का घर है। मिथुन लग्न के जातक निश्चित रूप से व्यापार में महारत हासिल कर किए होते हैं, बहुत अच्छा व्यापार करते हैं, लेकिन व्यापारेश बनते हैं गुरु जाकर के शत्रु शुक्र के घर में कुंडली के पहले तो बारहवें घर में चले गए, सप्तम स्थान यानी व्यापार के घर में अंगारक योग की दृष्टि, उस पर भी शनि की दृष्टि, जो व्यापार में कमजोरी लाता है। अब दर्शकों, चूंकि ये जीवन के जिस पड़ाव पर है, हम इनके विवाह के बारे में बात नहीं करेंगे, क्योंकि सप्तम स्थान में मंगल का होना, उस पर शनि की दृष्टि दाम्पत्य जीवन को कमजोर करता है, लेकिन हमारा यह मुद्दा अभी नहीं है। हमारा मुद्दा है इनका व्यापार, इनके जीवन में सफलताएं सफलताओं को पुनः वापस कैसे लाया जाए। तो इस पूरी कुंडली को संभालने वाला ग्रह कौन कौन सा है पहले वो जान लीजिए। तो इस पूरी कुंडली को संभालने वाला ग्रह खुद शुक्र और शनि है। अब यहां एक चीज और ध्यान देना है, ध्यान से समझिएगा, बड़ी सरलता से समझ में आएगा। शनि जहां बैठते हैं उस जगह की वृद्धि तो अवश्य करते हैं, लेकिन जहां देखते हैं उस जगह को खराब करते हैं। तो उन्होंने सूर्य और शुक्र को देखा। शुक्र उनके अत्यंत मित्र हैं, अति मित्र, लेकिन चूंकि उनकी दृष्टि में समस्या है, जब आग किसी चीज को जलाती है तो वो ये नहीं देखती कि वो गंदगी को जला रही है या फूल को, वो कोई भी चीज हो उसको जला देगी। तो शनि की दृष्टि जहां पड़ेगी वो मित्र का घर हो या किसी का घर हो, उसको कमजोर करेगी। तो शास्त्र कहता है कि शुक्र पर जब शनि की दृष्टि पड़ती है तो ये राजयोग को भंग कर देता है। फिर से समझिए, राजयोग को ये भंग कर देता है, कमजोर कर देता है। तो इस कुंडली में एक और ये प्रबल कारण बना कि शुक्र भी इनकी कुंडली में कारकत्व को प्राप्त था, अत्यंत बली था, लेकिन शनि की दृष्टि ने कमोबेश उसको कमजोर कर दिया। तो इस पूरी कुंडली को चलाने में केवल एक ग्रह बच जाता है, वो है कौन? खुद शनि। इस पर केतु की दृष्टि पड़ रही है, लेकिन खुद शनि देखा जाए तो कहीं ज्यादा पावरफुल है राहु और केतु की अपेक्षा, अतः उससे कोई नुकसान नहीं होने वाला है। तो जातक की पूरी कुंडली का संचालन कौन कर रहा है? शनि। अनाज का व्यापार जातक ने किया, किसके चलते किया? शुक्र के चलते। लेकिन उसमें जितनी सफलता जातक को मिलनी चाहिए थी नहीं मिली, क्योंकि शनि ने राजयोग भंग करने का काम किया। जातक जितनी बड़े स्तर तक जा सकता था उतना नहीं जा सका। एक तरह से देखा जाए तो लेता रहा, कमाता रहा, खाता रहा, जीवन बिताता रहा। ये किसके गुण है? दास के। नौकर जो लोग होते हैं या जो छोटी प्रवृत्ति के लोग होते हैं, छोटी सोच वाले, उनको आपने देखा होगा कि कमाया खाया सो गया, फिर अगले दिन कमाए खाए सो गए, वो उनकी दिनचर्या है, इसी में ये रह जाते हैं। ये काम कराते हैं शनि। शनि दासत्व गुणों से भरपूर, और अगर कुंडली का संचालन वो शुरू कर दें तो जातक को कहीं ना कहीं धीरे धीरे वो देते सब हैं, लेकिन दासत्व से मुक्ति नहीं देते। तो जा, इस जातक के साथ भी ये समस्या आई कि जातक पा तो सब लिया, लेकिन धीरे धीरे पाता रहा और उसी में खाता जीवन बिताता रहा। जितना बड़ा ये सोच सकते थे वो नहीं सोच पाए। अब समस्या जो इनके साथ चली पिछले ढाई तीन सालों से जो परेशान है, चार सालों से परेशान है, तो उसमें सबसे पहला कारण तो इनको सिंह राशि के हैं, शनि की ढैया चल रही है, तो उसके चलते कुछ मानसिक टेंशन, कुछ परेशानियां। ध्यान रखिएगा दर्शकों कि कुंडली में शनि वक्री हो तो शनि की ढैया साढ़े साती नुकसान नहीं पहुंचाती, लेकिन शनि का जो मूल प्रारूप है, मूल स्वरूप है, वो शनि की ढैया में वो चंद्रमा को पीड़ित करते हैं। पीड़ित करते हैं तो चंद्रमा कौन है? मन है। और शनि जब चंद्रमा को पीड़ित करेंगे तो व्यक्ति गलत निर्णय ले लेगा, कुछ ऐसे निर्णय करने लगेगा जिससे उसको नुकसान हो जाए। तो ये प्रबल कारण बना कि इनको नुकसान कराता रहा। चूंकि शनि की ही महादशा चल रही है और उसमें केतु का अंतर चल रहा है, यह भी समझने वाली बात है, ये एक वर्ष का लगभग वक्त होता है, तो केतु भी उतार चढ़ाव का प्रबल कारक होता है। वो वक्त भी अब समाप्ति पर है। 2017 में ही जून के बाद इनकी स्थिति में निश्चित रूप से अंतर आएगा, सफलता इनको मिलनी शुरू होगी। गोचर से गुरु का भी सपोर्ट नहीं है, वो भी जाकर के पराक्रम स्थान में सितंबर में हो जाएंगे, उनकी दृष्टि से और भी ज्यादा सफलता मिलेगी। अब यहां पर आ जाते हैं, इन्होंने रत्न की बात की थी, यहां मैं आपको इनके रत्नों से संबंधित बातें बता दूं तो दर्शकों, अगर आपकी कुंडली में कोई ग्रह नीच का है तो नियम तो यही कहता है कि उस ग्रह से संबंधित रत्न धारण नहीं करें, क्योंकि जो ग्रह नीच का है, रत्न क्या है? रत्न है उसमें बल देने का काम, रत्न टॉनिक है, विटामिन है। और मान लीजिए कि कोई चीज आपको कमजोर कर रहा है, आपको नुकसान कर रहा है, तो उसका रत्न आप धारण कर लेंगे तो वो आपको नुकसान ही करेगा। लेकिन ध्यान रखिए कि बल देना है किसको, कोई ऐसा ग्रह हो जो खुद शुभ ग्रह हो, केंद्रगत हो, आपके लग्न का मालिक हो, तो अगर वो बुरा भी कराएगा तो भी आपका अहित नहीं होने देगा। सो इनकी कुंडली में अगर देखें तो लग्न का मालिक बुध नीच का होने के बावजूद दशमस्थ है। और मेरा अनुभव रहा है कि इस तरह के बुध वाले जातकों को जीवन पर्यंत पन्ना पहनना चाहिए। आमतौर पर इस अवस्था में मैं कोई भी स्टोन की सलाह नहीं देता अगर नीच का ग्रह है तो, लेकिन मैं यहां अनुभव रखता हूं कि बुध नीच का होने के बावजूद जीवन पर्यंत ऐसे जातक को पन्ना पहना करके रखना चाहिए। वो पन्ना पूर्ण रूपेण सफलता जातक को देगा और वो पन्ना चांदी में नहीं, ब्रॉन्ज अथवा सोने में जातक को कनिष्ठिका उंगली में बुधवार के दिन धारण करनी चाहिए, उससे सफलता जातक को अवश्य प्राप्त होगी। जैसा कि मैंने कहा, ये जो व्यापार कर रहे हैं उसमें सफलता पूरी तरह से जून के बाद मिल जाएगी। विगत जो कुछ वर्ष बीता है, इधर शनि की ढैया थी जिसमें थोड़ी सी परेशानी इनको जरूर आई होगी, वक्त आ रहा है बढ़िया, पुनः व्यापार बढ़िया चलेगा, उसमें आपको सफलता मिलेगी। एक नजर इनके दशमांश चक्र को भी देख लें ताकि ये पता हो जाए कि जो ये व्यापार कर रहे हैं वही सही है, क्या इनको इस उम्र के पड़ाव में यहां भी आकर के कोई व्यापार अब चेंज करना चाहिए। तो आइए एक नजर इनकी कुंडली में दशमांश चक्र पर डाल लेते हैं। तो दर्शकों ये है इनका दशमांश चक्र। देखिए सात नंबर से प्रारंभ हो रहा है तुला राशि, लग्न में ही शुक्र बैठे हैं, जो लग्नेश हैं और लग्न में बैठे हैं। अन्न का व्यापार कहीं ना कहीं शुक्र कराने का कारक उसके बनते हैं, वो लग्न में ही स्वराशिस्त मालव्य योग लगा करके बैठे हैं और जन्मांक चक्र में कर्म स्थान के मालिक और व्यापार के घर के मालिक गुरु थे, वो भी लग्न में ही लग्नेश के साथ बैठे हुए हैं। दो, अब तीसरे पॉइंट पर आइए। यहां पर कर्म स्थान के मालिक बनते हैं चंद्रमा। दशमांश चक्र में कर्म स्थान के मालिक बनते हैं चंद्रमा। चंद्रमा भी अन्न से संबंधित होते हैं, हालांकि ये जल का द्रव्य का द्रव का कारक है, लेकिन अन्न को ये भी सपोर्ट करते हैं। एग्रीकल्चर कृषि विभाग को इनका सपोर्ट होता है। वो कर्म स्थान के मालिक दशमांश चक्र में बनते हैं, वो भी अष्टम स्थान में बैठे हैं। सूर्य चंद्रमा को छठवें आठवें बारहवें का दोष नहीं लगता, वो चंद्रमा उच्च का होकर के यहां पर बैठा हुआ है। अतः जातक जो व्यापार कर रहा है वही श्रेष्ठ है और उसी में सफलता जातक को प्राप्त होगी। बस इंतजार करें, जून के बाद आपकी स्थिति निश्चित रूप से ठीक हो जाएगी। जैसा कि मैंने कहा, एक पन्ना लगभग सवा सात रत्ती का पन्ना पहनिए और अब से लेकर के बाकी जिंदगी तक पहनिए, आपको पन्ना पूर्णतः फायदेमंद आपको सिद्ध होगा। गणेश जी की आराधना करिए, कम से कम तीन माला 108 108 108 इस क्रम से तीन माला ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र का जप आप करिए, आपको फायदा मिलेगा। सूर्य भगवान को नित्य जल दीजिए। दर्शकों यहां ध्यान दीजिएगा, मैं हमेशा सूर्य भगवान को जल देने की बात करता हूं तो इसका एक ही कारण है कि सूर्य को जल देना ये आपके लिए पूजा नहीं है। जैसे आप सुबह उठते हैं, स्नान करते हैं, भोजन करते हैं, नित्य कर्म करते हैं, उसी तरह से सूर्य को जल देना आपका नित्य कर्म है। तो सूर्य को जल अवश्य दीजिए, आपको निश्चित फायदा मिलेगी। तो दर्शकों ये थी एक व्यक्ति की जन्म कुंडली जिसका मैंने आपके सम्मुख अध्ययन किया। आज के लिए बस इतना ही। कल पुनः इसी समय एक नई जन्म कुंडली लेकर के हाजिर होऊंगा। यदि आपके भी जीवन में कुछ इसी प्रकार की समस्या है, आप भी परेशान हैं, मार्ग नहीं सूझ रहा है कि कौन सा उपाय करूं कि जिंदगी सुखद हो जाए, आइए हम आपकी जन्म कुंडली का अध्ययन करेंगे। यदि आप मुझसे दूर हैं, नहीं आ सकते, कोई बात नहीं, आप जन्म कुंडली फोन के माध्यम से, वीडियो कॉलिंग के माध्यम से अथवा टीवी के माध्यम से आप मुझे अपनी कुंडली दिखा सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।